अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ अटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्ट वगैरह पे टाइम तो देना ही होगा ना। ज़रूरी नहीं है, क्योंकि Teachmint बनाता है आपकी क्लास को असली डिजिटल और ऑटोमेट कर देता है ये सारे काम। इसलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint।
हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कक्षा सातवीं संस्कृत का पेपर जो आपका हो गया है, तो उसमें कितने क्वेश्चंस आप सही करके आए हैं और कितने गलत, तो सभी का आंसर्स आज हम आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए। तो देखिए मिडलाइन आकलन 2021 जो आपके चल रहा है कक्षा सातवीं संस्कृत पेपर, तो इसमें देखिए खंड ए में जो क्वेश्चन पूछे गए इसमें हम आपको क्वेश्चन के साथ साथ सारे आंसर्स भी बताएंगे, तो आपको वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है। तो बीच में ही वीडियो को नहीं स्टॉप करना है, तो वीडियो को पूरा देखें और साथ के साथ अपने सभी आंसर्स को जो है मिला लीजिए। तो देखिए पहला प्रश्न आपको बैल को संस्कृत में डैश कहा जाता है, तो ये खाली स्थान भरने था आपको। तो जो ये ब्लू पेन से लिखा गया ये क्वेश्चन है और जो नीले पेन से लिखा गया ये आपका उत्तर है, तो आपको ये पेपर में लिख के आना था। तो देखिए इसमें आंसर है बलि बरदा। बैल को संस्कृत में क्या कहा क्या कहा जाता है, बलि बरदा। तो आप अपनी स्पेलिंग्स भी चेक कर सकते हैं कि आप कैसे लिख के आए हैं। तो देखिए दूसरा प्रश्न आ जाता है, चित्रम का बहुवचन डैश है, तो चित्रम शब्द का बहुवचन क्या है, चित्राणी, ठीक है। उसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा आ जाए, चित्रापूप शब्द का अर्थ क्या होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा आपका चीला। प्रश्न नंबर चार, अत्र शब्द का अर्थ क्या होता है, यहाँ, ठीक है। तो क्या लिख के आना था आपको, यहाँ। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर जो पांचवा है, उदाहरण के अनुसार दिए गए शब्द रूपों को खाली स्थान भर के लिखिए। तो पहले में आ जाएगा आपका फले, दूसरे में पुस्तकानी और तीसरे वाले में आ जाएगा जलम। तो ये तीनों आपको लिखने थे। उसके बाद प्रश्न नंबर छठा आ जाता है, संस्कृत भाषाएं महत्व पाठ के आधार पर संस्कृत भाषा के महत्व पर हिंदी में तीन वाक्य लिखिए। तो तीन वाक्य लिखने थे आपको। तो पहला वाक्य है कि सभी भाषाओं में संस्कृत भाषा सबसे पुरानी भाषा है, तो ये आपका हो गया पहला वाक्य। तो ऐसे ही आपको तीन जो वाक्य लिखने थे जो आपका पाठ है संस्कृत भाषा महत्व उसके आधार पर, तो ये पहला हो गया। उसके बाद दूसरा बता देते हैं हम आपको। दूसरा है सभी भाषाओं में संस्कृत भाषा सबसे पुरानी भाषा है। तो देखिए सभी भाषाओं में संस्कृत भाषा सबसे पुरानी भाषा है। उसके बाद तीसरा आ जाएगा, प्राचीन काल में भारत के सभी लोग प्राय संस्कृत भाषा में ही आपस में बातचीत करते थे। तो देखिए आप कुछ और भी लिख सकते हैं, पर ये तीन पॉइंट यहाँ पे आपको हिंदी में लिख के आने थे, तो ये आप लिख देंगे। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा प्रश्न नंबर सातवां, भोरमदेव पाठ के आधार पर भोरमदेव का वर्णन हिंदी के पांच वाक्य में करें। तो देखिए हिंदी में लिखना था आपको, भोरमदेव जो आपका पाठ है उसके आधार पर पांच सेंटेंस लिखने थे, यानी कि पांच लाइन लिखनी थी। तो पहला आ जाएगा आपका भोरमदेव मंदिर में तीन दरवाजे हैं, ठीक है। तो मंदिर के बारे में आपको बताना है। उसके बाद दूसरा है मंदिर के गर्भगृह में मुख्य रूप से शिवलिंग स्थापित है। तीसरा आ जाएगा आपका मंदिर के पास में उमा महेश्वर, काल भैरव, दो भुजी सूर्य प्रतिमा और शिव प्रतिमा है, ठीक है। तो मंदिर के जो पास में है वो प्रतिमाएं हैं, शिव प्रतिमा और सूर्य प्रतिमा है। उसके बाद चौथा पॉइंट आ जाएगा आपका, मंदिर के उत्तर दिशा में एक बड़ा तालाब है, जैसे कि आपके पाठ में बताया गया है। उसके बाद प्रश्न नंबर वो पांचवा वाक्य हो जाएगा, भोरमदेव मंदिर के निर्माण में खजुराहो व उड़ीसा के कोणार्क में स्थित सूर्य मंदिर की वास्तुकला की नकल दिखाई देती है। उसके बाद अगला प्रश्न आ जाएगा, उचित संबंध बनाइए, यानी कि मैचिंग थी आपकी, सही मिलान करो। तो क्या और ख दे रखा है, तो मैंने यहाँ पे जो उनके सामने वाला आंसर था राइट राइट वो लिख दिया है। जैसे कि आपको जनयित्री को मिलाना था माता से, ठीक है, तो जनयित्री को मिलाना था माता से, हट्टम को मिलाना था बाजार से। उसके बाद अगला आ जाएगा, देखिए जनयित्री को मिलाना था आपको माता से, हट्टम को मिलाना था बाजार से, पीक को मिलाना था कोयल से, और घट को घड़ा से, और ध्रुव को निश्चित से। देखिए सारे हो गए, पांच मैचिंग आपकी आई थी, तो पांचों में आंसर आपको सामने दिए गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए प्रश्न नंबर नौवा, कोष्ठक में दिए गए शब्दों के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे मैंने जो रिक्त स्थान में जो आंसर आएंगे खाली सिर्फ वही लिखे हैं, तो आप इनको भी मिला लीजिए। और मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं उतारा है यहाँ पे, खाली आंसर आंसर लिखे हैं। कै वाले में आपका आएगा कालिदास, ख वाले में आएगा आपका काव्योपाध्याय हरिलाल, ग वाले में आएगा आपका इमाम महोदय। और आगे देख लेते हैं, घ वाले में आएगा आपका सोलह सौ बीस और ड वाले में आएगा पोरा। तो पांचों के आंसर हमने आपको बता दिए। तो देखिए यहाँ पे हमने खाली आंसर आंसर लिखे, ये आपको ब्रैकेट में दिए गए थे ऊपर, इनमें से छाट को आपको लिखना था। तो ये हो गया आपका। अब आ जाता है आपका अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस। तो प्रश्न नंबर दस में पहला कै वाला जो उसमें पूछा गया था कि उपसर्ग अलग करके लिखिए, तो यहाँ पे अनुकरण, अनुकरणम शब्द दे रखा है, तो इसका उपसर्ग बताना है। तो ब्लू पेन से लिखा है जो मैंने, ये इसका उपसर्ग है अनु, ठीक है। उसके बाद ख वाला आ जाता है संधि विच्छेद। तो दो शब्द दे रखे थे, विद्यार्थी और उपेंद्र। तो विद्यार्थी का संधि विच्छेद करेंगे विद्या प्लस अर्थी, और उपेंद्र का करेंगे तो हम उप प्लस इंद्र। तो ऐसे ही आपको ये उत्तर लिखना था। उसके बाद गै वाला प्रश्न देख लेते हैं। तो ये प्रश्न नंबर दस ही चल रहा है। प्रश्न नंबर दस का गै वाला अवयव शब्दों का वाक्य प्रयोग लिखिए। तो यहाँ पे आपको दो शब्द दे रखे थे, अद्य और दूसरा था ऊपरी। तो इन दोनों का आपको वाक्य प्रयोग करके लिखना था, वो भी संस्कृत में। तो पहले अद्य का आ जाएगा अद्य चंद्रस्य दर्शन जालम, उसके बाद ऊपरी का आ जाएगा पर्वतस्य परिभागे ऋषि रंग ऋषि आश्रम अस्ति। उसके बाद प्रश्न नंबर ग्यारह आ जाएगा, दिए गए कर्ता एवं क्रिया को सुमेलित कर वाक्य पूर्ण कीजिए। तो यहाँ पे आपको देखिए एक टेबल सी दे रखी थी, उसके दो दो उसकी जो सूची बना के दे रखी थी उन दोनों को आपको मिला के आपस में वाक्य बनाने थे। तो राम को मिला देंगे हम लिखती, ठीक है। तो पहले वाले में आ जाएगा और पांच जो है खालिस्तान दे रखे थे, तो राम लिखती। उसके बाद दूसरे वाला बनता आपका तवम खादसी, तीसरे वाले में वयम हसाम, चौथे वाले में अहम पठामी और पांचवें में आपका आ जाएगा बालिका खेलंती। तो ये सारे आपको पांच वाक्य ऐसे बना के लिखने थे संस्कृत के, उनमें से ही छाट के। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न नंबर बारह, निम्नलिखित दैनिक उपयोग वस्तुओं के हिंदी में नाम लिखिए। तो यहाँ पे आपको संस्कृत में जो शब्द दे रखे थे, जो ब्लैक पेन से दिए गए हैं, और आपको इनके हिंदी के नाम लिखने थे। तो पहला था आसंद, आसंद को हिंदी में कहते हैं आसन, व्यंजन को कहते हैं पकवान और कटक को कहते हैं कड़वा। ठीक है, तो ये जो ब्लू पेन से लिखे गए ये आपको लिखने थे, ये इनके आंसर है। उसके बाद प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित शब्दों के लिंग पहचान कर लिखिए। तो दो शब्द दे रखे हैं, पहला और दूसरा, इनके लिंग बताने हैं कि ये कौन सा लिंग है, स्त्रीलिंग है पुल्लिंग है। तो पहला आपका नासिका है, तो नासिका का जो लिंग हो जाएगा वो है स्त्रीलिंग, और जो दूसरा शब्द आपका उदरम, तो उदरम का जो लिंग हो जाएगा पुल्लिंग। तो पहले वाले में आएगा आपका आंसर स्त्रीलिंग और दूसरे वाले में आएगा पुल्लिंग। तो ये प्रश्न नंबर तेरह हो गया। उसके बाद प्रश्न नंबर चौदह आ जाता है, पर्यायवाची शब्द चुनकर लिखिए। तो पहला पर्यायवाची, तो इसमें भी आपको जो ब्रैकेट में ऊपर दे रखे थे उनमें से छांट के आपको लिखना था। तो देखिए पुत्र में आ जाएगा आपका सुत, ठीक है, और दूसरा आ जाएगा तनय। तो ये आपके पुत्र का पर्यायवाची हो गया, और माता में आएगा जननी और अम्बा। तो इजी से थे आपके पर्यायवाची शब्द, तो ये आपके पर्यायवाची शब्द हो गए। उसके बाद प्रश्न नंबर पंद्रह, दिए गए नामों में से दो सब्जियों के नाम बताइए। तो इसमें भी आपको तीन या चार नाम दे रखे थे, उनमें से छांट के आपके सब्जियों के नाम लिखने थे। तो उत्तर में आपका आ जाएगा भिंडक और कारवेल्लम। ठीक है, तो ये दोनों क्या है, सब्जियों के नाम हैं। तो ये दोनों आपको इसका आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। उसके बाद देखिए प्रश्न नंबर सोलह, फलों के नाम संस्कृत में लिखिए। तो जो आपको ब्लैक पेन से ये फलों के नाम दिए गए थे आपके पेपर में, और हिंदी में आपको इनके नाम लिखने थे। जामुन का आ जाएगा संस्कृत में नाम जम्बू फलम, ठीक है, अमरूद का आ जाएगा बीजपुरम, पपीता का आ जाएगा मधुकरकरी। तो आपके फलों के नाम हो गए संस्कृत में, हिंदी में दिए गए थे और संस्कृत में लिखने थे। उसके बाद प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से भिन्न शब्द चुनकर लिखिए। कै वाले का आ जाएगा हरिद्रा, ख वाला आ जाएगा वृक्षा और ग वाला आ जाएगा वल्लक वलकंदुक। तो स्टूडेंट ये था क्लास सेवन के जो संस्कृत का मिडलाइन का आकलन का पेपर हो उसके सभी आंसर्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी और वीडियोस के लिए अगर आपको किसी और सब्जेक्ट की वीडियो चाहिए तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.